एक गांव में दो बिल्लियां रहती थीं। वह आपस में बहुत प्यार से रहती थीं। उन्हें जो कुछ मिलता था उसे आपस में बांटकर खाया करती थीं। एक दिन उन्हें एक रोटी मिली। उसे बराबर बराबर बांटते समय उनमें झगड़ा हो गया। एक बिल्ली को अपनी रोटी का टुकड़ा दूसरी बिल्ली के रोटी के टुकड़े से छोटा लगा, परंतु दूसरी बिल्ली को अपनी रोटी का टुकड़ा बड़ा नहीं लगा। जब दोनों बिल्लियां किसी समझौते पर नहीं पहुंच पाई तो दोनों बिल्लियां एक बंदर के पास गईं। उन्होंने बंदर को सारी बात बताई और उससे न्याय करने के लिए कहा। सारी बात सुनकर बंदर एक तराजू लेकर आया और दोनों टुकड़े एक एक पलड़े में रख दिए। तोलते समय जो पलड़ा भारी हुआ, उस वाली तरफ से उसने थोड़ी सी रोटी तोड़कर अपने मुंह में डाल ली। अब दूसरी तरफ का पलड़ा भारी हो गया तो बंदर ने उस तरफ से रोटी तोड़कर अपने मुंह में डाल ली। इस तरह बंदर कभी इस तरफ से तो कभी उस तरफ से रोटी ज्यादा होने का कहकर रोटी तोड़कर अपने मुंह में डाल लेता। दोनों बिल्लियां चुपचाप बंदर के फैसले का इंतजार करती रहीं, परंतु जब बिल्लियों ने देखा कि रोटी के दोनों टुकड़े बहुत छोटे छोटे रह गए तो वह बंदर से बोली कि आप चिंता ना करें, हम अपने आप बंटवारा कर लेंगी। इस पर बंदर बोला, जैसा आप ठीक समझो, परंतु मुझे भी अपनी मेहनत की मजदूरी मिलनी चाहिए। इतना कहकर बंदर ने बाकी बचे हुए रोटी के दोनों टुकड़े अपने मुंह में भर ली और बिल्लियां को वहां से भगा दिया। दोनों बिल्लियों को अपनी गलती का बहुत दुख हुआ और उन्हें समझ आ गया कि आपस की फूट बहुत बुरी होती है और दूसरे इसका फायदा उठा सकते हैं।
If you enjoy our content, please consider subscribing to Ur Tiny Tales and don't forget to hit the bell icon to receive notifications for our latest updates.